Hello Everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD Job में दोस एनिक स्कूल से सिक्षक भरती का नया advertisement जारी कर दिया गया है पोस्ट की अगर हम बात करें तो अलग-लग subjects की vacancy है TZT, PZT की पोस्ट रहने वाली है trained graduate teachers and post graduate teachers salary के साथ में आप लोगों को यहाँ पर residence और free food available कराया जाएगा salary काफी अच्छी आप लोगों को मिलने वाली है सभी राज्यों के candidate आविधन कर पाएंगे तो application form जो है कैसे आप लोगों को भेजना है सारी चीज़े हम detail में इस वीडियो में cover करेंगे तो ध्यान से देखिएगा सबसे पहले सैनिक स्कूल कुरू कोंडा की जो vacancy है उसे हम देख लेते हैं तो यह main website है और advertisement की अगर हम बात करें तो इस school से सैनिक स्कूल कुरू कोंडा से केवल एक ही post की vacancy है और वो post है TZT mathematics की तो जो भी candidate TZT mathematics के लिए apply करना चाते हैं क्योंकि salary की अगर हम बात करें काफी अची salary आप लोगों को दी जाएगी साथ में आप लोगों को यह residence free food भी available कराया जाएगा 52,533 बावन हजार पाउन सो तेतिस पर बंत salary आपकी यहाँ पर मिलेगी यदि आपने graduation math से 50% अंकों के साथ में किया है आपने B.Ed और साथ में आपने T.E.T. या C.T. पेपर 2 किसी भी राज्य का T.E.T. या फिर आपने C.T. पेपर 2 क्वालिफाई किया है तो आप बिल्खुल आविदन कर पाएंगे आप लोगों को मिलेगी यहाँ पर अन्रिजर्व कैटिगरी की जो है पोस्ट रिजर्व है ठीक है यानि कोई भी आविदन कर सकता है तो यहाँ देखिए आप rent free accommodation food will be provided during session session के दौरान आप लोगों को यहाँ पर free में रहने की सुविदा और भोजन की सुविदा अवलिवल कराई जाएगी age relaxation is applicable as per central government rule तो जो भी eligible interested candidate है यदि उनको mathematics पीजीटी के लिए अपलाए करना है तो प्रिंसिपल सैनिक स्कूल कुरू कोंडा पोस्ट ऑफिस सैनिक स्कूल कुरू कोंडा डिस्टिक वेजर आगरम आंदरपरदेश पिनकोड 535214 यह पूरा address रहेगा इस address पर 500 रुपय का आप लोगों को demand draft जो है बनवाना होगा स्टेट बैंक ओफ इंडिया में जाके आप बनवा ले प्रिंसिपल सैनिक स्कूल कुरू कोंडा के नाम का और 21 दिन के अंदर आप लोगों को भीजना होगा यह application form है इसे download करके फिल कर लेंगे फिल करने के बाद अपनी document की photocopy लगानी है और साथ में demand draft 500 रुपीज का लगेगा और भेज दें यदि आप आंत्रपरदेश में mathematics PZT के लिए apply करना चाते हैं और salary आप देख सकते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर कोई भी problem नहीं होगी salary के साथ में आप लोगों को यहाँ रहने की सोविधा food इस सभी जो available कराया जाएगा ठीक है तो यह complete जानकारी थी चलिए next जो है school की हम बात कर लेते हैं तो दूसरा जो school है इसकी जो vacancy है यहाँ पर आप देख सकते हैं PZT physics की vacancy है टीजीटी mathematics की vacancy है टीजीटी English की है लेवरेटी असिस्टेंट physics की vacancy है बैंड मास्टर की vacancy है counselor की है PTI की vacancy है female के लिए ठीक है अब चलिए इसमें देख लेते हैं qualification क्या चाहिए यहाँ पर PZT के लिए अगर आप अपलाए करना चाते हैं undeserved category के लिए यानि कोई भी आविदन यहाँ पर कर सकता है 45,000 पर मंथ जो है salary आप लोगों को यहाँ दी जाएगी 21 से 40 साल उम्बर रखी गई है क्वालिफिकेशन एसेंसियल क्वालिफिकेशन पर ही आप गहुर करें दो साल आपका जो है पोस्ट ग्रेजुएशन MSC कोर्स आपका होना चाहिए फिजिक्स में 50 परतिशत अंकों के साथ में है और साथ में जो है यहाँ पर end बीएड बीएड क्वालिफिय होना चाहिए ठीक है बाकी जो है बस इतना ही मांगा है पीजीटी के लिए टीजीटी मैट्स के लिए यहाँ पर कहा है कि आपके पास जो है बैचलर डिगरी यानि ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास जो है बीएड होनी चाहिए ग्रेजुएशन साथ में बीएड होनी चाहिए CTET या S TET किसी भी राज्य का CTET जो है आपका QUALIFY हो और इंग्लेस में आप पढ़ा सकें ठीक है Next TZT इंग्लेस के लिए भी वही graduation प्लस graduation में आपके 50% marks तो होने ही चाहिए प्लस BAD होने ही चाहिए और CTET या TET जो है आपका QUALIFY होना चाहिए तो यहाँ पर TZT के लिए 40,000 आप लोगों को salary मिलेगी और PZT के लिए 45,000 TZT के लिए 21-35 साल उम्र रखी गई है और PZT के लिए 21-40 साल उम्र रखी गई है Next लेवरेटी असिस्टेंट FIGICS के लिए अगर आप अपलाई करना चाहते हैं 12 आपकी होनी चाहिए FIGICS के साथ में और उम्र 18-35 है यहाँ पर salary वो 25,000 है Bandmaster के लिए आपका यहाँ पर Bandmaster Drum Measure Course एक तरीके का होता है और इसमें 21-50 साल उम्र है 28,000 salary है counselor के लिए graduation या post graduate आप हो psychology में और साथ में आपके पास diploma होना चाहिए career guidance and counseling का अगर आपने post graduation child development में किया है तो भी आप apply कर सकते हैं 21-50 साल उम्र है यहाँ पर 30,000 जो है वो आप लोगों की salary मिलेगी PTI के लिए जो है यहाँ पर matron की female के लिए है यहाँ पर तो intermediate चाहिए आप लोगों की matron की है तो यहाँ पर intermediate जो है चलेगा ठीक है और साथ में 21-50 साल तक के candidate कर पाएंगे 22,000 salary मिलेगी ठीक है तो यहाँ पर भी जो है आप लोगों को इस स्कूल से भी जो है आप लोगों को रहने की सुविधा मिलेगी ठीक है और वाकी free यानि सारी सुविधाएं आप लोगों को यहाँ दी जा रही है दोनों ही स्कूल में यह जो vacancy है यह है सैनिक स्कूल अमरावती नगर सी यह vacancy है कैसे apply करना है चलिए इसे भी देख लेते हैं यहाँ पर दिखा है यहाँ पर लिखा है यहाँ पर आड्रस जो है लिखा हुआ है प्रिंसीपल सैनिक स्कूल अमरावती नगर और यह आप जो है वो देमांड ड्राफ्ट बनवाएंगे और स्कूल का जो complete आड्रस रहेगा यहाँ पर आप देखें यहाँ पर अन्रिजर्व कैटेगरी की है जो भी एक एक पोस्ट है वो अन्रिजर्व कैटेगरी की है यानि कोई भी आवेदन कर सकता है तो हमने जो बात की थी यहाँ पर सैनिक स्कूल कुरू कॉंडा की तो यहाँ केवल आप लोग एप्लिकेशन फॉर्म जो है भेजेंगे और सिलेक्शन जो है वो कैसे रहेगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है शॉर्ट लिस्टिड और बात में जो है वो पता लगीगा और जो अमरावती नगर में जो वैकैंसी है यहाँ पर इनौ ने बिल्कुल लिख दिया है only shortlisted candidate will be called for return test and interview यानि return test भी होगा और interview भी होगा ठीक है तो इन दोनों ही school का जो link है school की main website का तो आप लोगों को share कर दिया जाएगा वीडियो के नीचे description box में ताकि जो भी candidate salary आप देख रहे हैं काफी अच्छी salary है salary के साथ में आप लोगों को यहां रहने की कोई problem नहीं और साथ में जो है यहां पर आप लोगों को खाने की भी कोई problem नहीं होगी और सेनिक स्कूल में काम करने का तो अपना एक अच्छा जो है मौका है आपके पास ठीक है तो चलिए यह vacancy थी दोनों स्कूल की यदि आप interested हैं तो वीडियो के नीचे description box में link दोनों ही स्कूल का आपको मिलेगा उस पर क्लिक करके आप direct स्कूल की main website पर विजिट कर सकते हैं मिलेंगे next वीडियो में thank you